इनका तो कोई दीन ईमान, कोई धर्म मजहब कुछ है ही नहीं। अपने आप को हिंदू मानते कैसे, हमें तो यह नहीं समझ में आता। कोई हिंदू इस तरह की गतिविधि में संलिप्त हो ही नहीं सकता जिन गतिविधियों में आज भारतीय जनता पार्टी और संघ शामिल होता है। मैं उनको हिंदू मैं वापस से दोहराता हूं, जो मस्जिदों के सामने खड़े होकर गाली गलौज करते हैं वो हिंदू नहीं है। ये भले उनके पीछे छिप जा रहे हैं हम हिंदू, हम हिंदू नहीं हो आप। पहले तो हिंदू होने का सर्टिफिकेट अपने आप को देना बंद कर दीजिए, आप हैं ही नहीं, सर्टिफिकेट लीजिए हमसे। Who are you? You are not a Hindu. कोई हिंदू ऐसे कर ही नहीं सकता। यहां आकर तिवारी जी को मौलवी मौलवी कर, क्या है ये? ये तरीका है,
मौलवी साहब आपको बोलने देंगे, अभी रुक जाइए जरा, मैं मौलवी साहब मैं कंप्लीट कर लूं फिर आप बोल लीजिएगा।
नहीं नहीं, अरे नहीं नहीं, आप आप गलत बात कर रहे हैं, झूठी बात बता रहे हैं और झूठी बात बता रहे हैं Sambit Patra जी।
हाँ हाँ, ये अंजना जी जरा मौलवी साहब को बोलिए, मैं बोल लूं उसके बाद बोलेंगे। मौलवी साहब दिन में पांच बार ही अजान पढ़ना होता है, बीच में ऐसा करना उचित नहीं है, आराम से मैं बोल।
ये सलीका है। सत्ता में हो तो थोड़ी जिम्मेदारी सीखो। ये मुस्कुरा रहे हो, बत्तीसी दिखाए जाते हो सुबह से शाम तक बैठकर, शर्म नहीं आती तुमको यहां बैठकर? यहां बैठकर अजीब अजीब बातें करते हो, क्या क्या छवि बना रहे हो देश की पूरे विश्व में। शर्म आनी चाहिए, हंसी नहीं आनी चाहिए अभी आपको Sambit Patra जी,
ये बढ़िया था गुरु।
जो आपने स्थिति बना दी है इस देश की।
अंजना जी मैं थोड़ा हंसना मना है क्या?
अरे अरे
हर गली में झगड़ा, हर गली में दंगा, ये आपकी ये आपकी पहचान है, ये आपकी पहचान है।
कहीं देशद्रोह पे मुझे गिरफ्तार तो नहीं कर लेंगे हंसने के कारण?
इसलिए यहां बैठकर भाषण मत दीजिए। आप तो आडवाणी जी को भी पाकिस्तानी मानेंगे, अरे कांग्रेस पार्टी विदेशी है। आप तो आडवाणी जी को पाकिस्तानी मानते हैं, मैं जानता हूं आपके क्या ओपिनियन है उनके बारे में। आपको कोई ज्ञान नहीं है, ना इतिहास का ना भूगोल का। अखंड भारत ले आएंगे, अरे पंद्रह प्रतिशत तो बर्दाश्त नहीं होते, पैंतालीस प्रतिशत कैसे लाओगे? ना आप में कोई दिमाग है, ना आपके मोहन भागवत में कोई दिमाग है। अखंड भारत मतलब अफगानिस्तान भी भारत में आ जाएगा, पाकिस्तान भी भारत में आ जाएगा।
संबित जी जवाब दीजिए। वो कह रहे हैं आप
फिर कर, करिएगा
अब मैं
लोगों के आने के
हनुमान चालीसा, देखते हैं
जवाब दे दूं
बाद से
फिर क्या करोगे।
अंजना जी?
शर्म आनी चाहिए, सोच समझ के कुछ
सांप्रदायिक हिंसा बढ़ गया।
ठीक
पढ़ लो, कुछ किताबें ले जाओ हमसे, समय बहुत है आपके पास,
ठीक
हाँ भाई, कैसी लगी आगे स्वाद?
ले जाओ किताबें, पढ़ लो, थोड़ा ज्ञान बढ़ाओ, फिर
ठीक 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 है, ठीक
ठीक है, अब जवाब सुनिए
आकर यहां भाषण
ठीक
पवन पवन जी।
दो और बत्तीसी दिखाओ अपनी।
बहुत बहुत अच्छा बोला।
Sambit Patra जी यहां बैठ के बोलते रहते हैं सबके बीच में। दो हज़ार बारह में नागपुर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने भारतीय जनता पार्टी ने मुस्लिम लीग के साथ मिलकर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन पे शासन किया था। ये क्या लोगों को भाषण देते हैं बैठकर, अरे तुम उसके साथ मिल गए, तुम इनके साथ मिल गए। मैं आपके चैनल पे बैठा हूं, मैं ये सुनाना चाहता हूं, आप कितनी देर सुनेंगे? मैं पूरे प्रोग्राम में अगर यही सुनाता रहूं तो आप भी रोकेंगे मुझे।
आवाज नहीं आ रही।
ठीक है सर, कोई बात नहीं, सुना लीजिए
नियम है, मैं उन नियमों का सम्मान करते हुए इसे बंद कर देता हूं।
जी। ठीक है सर।
नहीं, मैंने आपके कार्यक्रम के नियम हैं, थोड़ी देर और चलाता तो आप मुझे डांट भी देती शायद, और मुझे डांट खानी भी पड़ती, क्योंकि मैं आपकी शर्तों पर आपके कार्यक्रम में बैठा हूं, आपका कार्यक्रम है।
नहीं।
लेकिन यही नियम जो सरकार में बैठे होते हैं उन्हें भी पालन करने होते हैं, और जो आंदोलन जो करना चाहते हैं, आप किस चीज का विरोध कर रहे हो? हनुमान चालीसा पढ़नी पढ़िए ना, कौन रोक रहा है आपको, घर पे पढ़िए। लेकिन नहीं साहब, वो सड़क पर आते हैं तो हम भी सड़क पर आएंगे। क्यों साहब? आपके धर्म की परंपराओं को आप बदल देंगे, किसी और के मजहब की रिवायात के हिसाब से आप अपने धर्म की परंपराओं को बदलने को तैयार हैं। ये कैसे ठेकेदार है मेरे धर्म के भाई? तो मेरा धर्म, हिंदू धर्म मेरा भी है, ये बन गए संबित जी उसके ठेकेदार और कह रहे हैं मैं नियम बदल दूंगा, सारी परंपराएं बदल दूंगा। मैं नहीं बदलने दूंगा Sambit Patra को मेरे धर्म के नियम। संविधान को आप धज्जियां उड़ाएंगे, मेरे धर्म के परंपराओं की आप धज्जियां उड़ाएंगे। पाकिस्तान में ये होता है तो साहब हम भी ये करेंगे। अरे भाई, पाकिस्तान जैसा बनाना चाहते हो इस देश को? नहीं साहब, अफगानिस्तान में भी ये होता है। ये तो इनके लक्ष्य हैं। हिंदुस्तान को कहां तक ले जाना है साहब? पाकिस्तान देख रहे हैं। जब देखेंगे Sambit Patra जी पाकिस्तान की तरफ देख रहे होते हैं। क्यों साहब? साहब बात समझ लीजिए अंजना जी, इनकी नीयत में ना हिंदू धर्म है ना संविधान है। इनकी नीयत है कि कैसे ये महंगाई जैसे मुद्दों से, पेट्रोल डीजल जैसे मुद्दों से लोगों को हटाया जाए, बार बार लड़वाया जाए, समाज में इस तरह के मुद्दे लाए जाएं ताकि ये बचे रहें। मोदी जी से कोई उनके पुराने भाषण नहीं याद दिला दे कहीं दो हज़ार चौदह के कि पेट्रोल पार, अब की बार मोदी सरकार, डॉलर पार, अब की बार मोदी सरकार। उन नारों से ये डरते हैं। अब रात को, अच्छा मोदी जी क्यों नहीं सोते अट्ठारह घंटे से, क्यों जागते रहते हैं? नींद कैसे आएगी? अपने ही भाषण याद आते रहेंगे, अरे साहब मैंने उस वक्त तो ये वादा कर दिया था, अब क्या करूं? तो ऐसे आदमी को नींद आ भी नहीं सकती। तो हम तो हैरान है कि छह घंटे सात घंटे भी कैसे नींद आ रही होगी। मुझे नहीं लगता कि वो चौबीस घंटे में से एक घंटा भी सो पाते होंगे। अगर मैंने ऐसे झूठे वादे किए होते तो मुझे तो नींद नहीं आती। तो इनकी मंशा बड़ी स्पष्ट है, इसलिए ये हमें और आपको नहीं इसमें पढ़ना चाहिए कि हनुमान चालीसा वर्सेस अजान, झटका वर्सेस हलाल, ट्रिपल तलाक, ये वो फला ढीकना, रोज मुद्दे ले आएंगे। मस्जिदों के सामने खड़े होकर जो गाली दे रहे थे वो हिंदू नहीं हो सकते, मैं उनको हिंदू मानने से इनकार करता हूं। मस्जिदों के बाहर खड़े होकर आप मुसलमानों को गाली दे रहे हो, ये रामनवमी मनाने का तरीका है? शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को जो ठेकेदार बन रहे हैं हिंदू हिंदू धर्म के। होते कौन हो साहब आप? आज तक तो रामनवमी में ऐसा नहीं होता। ऐसा क्यों है कि जब से मोदी जी प्रधानमंत्री बने हैं रामनवमी में भी दिक्कत, Hanuman Jayanti पर भी दिक्कत, तो ये दिक्कत कौन ला रहा है? ये बैठे हैं ठेकेदार साहब, बैठे हैं आपके बगल में बैठे हैं, यही है जो दिक्कत लाते हैं।
इस वीडियो के सामने आने के बाद सवाल तो बनता ही है।
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या?
और इतना भी कहने के लिए ये लोग हमें चिढ़ाते हैं।
Big thank you for being here.
बस टोपी लाओ, मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूं, मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता हूं, अब रह गया नमाज पढ़ना, मैं वही करने जाना पड़ेगा अब तो।